तो तो दोस्त आज किस वीडों में बात करेंगे कि अगर आपका नास और ना सुनी के बारे कोो यहां से बाइगरांड वरिफिकेसन कर रही हों कि यह को इजी होता है आपका डेटा एकसिस करना और लेड़ी वहाँ पे डेटाबेस में आपकी बहुत सारी डिटेल पड़ी हुई है तो NSR, NSCOM के बारे में अगर आपने वीडियो नहीं देखा होगा तो लिंक आपको नहीं की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप वहाँ से जाके देख सकते हो वीडियो यह हो सकता है आपको आई बटन में भी आ रहा हो वहाँ पे आपके लिए करके NSCOM background verification के बारे में आप देख सकते हो अगर आपको blacklist कर दिया है किसी भी company में तो देखो दोस्तों क्या कि जब भी आप किसी company से terminate हो fired होते हो या फिर आप कहलो कि blacklist होते हो blacklist तो केस आता है कि आप किसी company को join करने वाले थे आप आया किसी company ने आप किसी company में काम कर रहा है तो आपको किसी company ने blacklist कर दिया terminate and fired दोनों अलग केस होते है blacklist एक अलग केस होता है तो उसमें होता कि कि फिर आपके select होने के chances decrease हो जाते हैं आप यह कहलो मतलब कि आपके select होने के chances या higher होने के chances आपके 50% हो जाते हैं क्योंकि आप already किसी company से blacklist हुए होते हो and यहाँ पर मैं बता दूँ जब से NSR Nescom portal आया है background verification के लिए इन्होंने जो Nescom ने initiative लिया है NSR के लिए तो इसमें होता है कि कि आपका data जितना भी आपका data होता हूँ company ने अगर एक बार Nescom के portal पर अपडेट कर दिया तो उसके बाद मैं होता है कि कि आपका वो जो data हो हमेशा के लिए उस portal पर हो जाता है अगर आप secondary language में इसको बोलो जैसे कि आप किसी बैंक से लोन ले रहे हो तो चाहा होम लोनों कार लोनों किसी भी दरीके का जब हम बैंक से लोन ले रहे होते हैं तो क्रेडिट हिस्टी चेक होती है मतलब कि जिसको आप बोलते हो credit report जहां से आप निकालते हो ना अलग दिख आपका 500 से नीचे आपको 600 से नीचे है तो उसमें क्योंता कि आपको बैंक आपका लोन रिजेक्ट कर देती है मतलब आपको बैंक लोन नहीं देती है आपकी credit history क्योंकि लो होती है और वह बहुत ज़दा problem create करती है तो इस वज़ए से कि आपने कहीं default किया होता है इस वज़ है कि आपका credit report जब मनता है आपकी job का total tenure का तो वहाँ पर उनको देख जाता कि इस company ने इस बंदे को इस time पर terminate किया है तो उस time पर क्या होता है कि जब background verification हो रहा होता है तो बहुत सारी ऐसी company जो आपको reject कर देती हैं क्योंकि वह black list वाले candidate को प्रफर नहीं करती है ब्लैक ल आप कसी company से ब्लैक लिस्ट हो तो हाय जली से नहीं करते हैं अब आप यह सोच रहों कि कैसे चेक करें कि नेस कॉम पर अपडेट है कि नहीं है तो उसका access आपके पास नहीं होता है आप चेक नहीं कर सकते हो वह बड़ी बड़ी company से या बड़ी बड़ी कंपनी जिन्होंने एक सब्सक्राश कर रखा सिर्फ वह ही कर सकते हैं यह उसपップेर 피부 नको करते हैं अब है यह नहीं को सारे प्रला को सक किसन हुआ है तो उस टाइम के लिए यह कर सकते हैं तो आप अपके हैं जलूर है इस्ट हुए कि यह बड़ी इस चुब हृट्टी आप फेस्टांड के छुपक्रेश्ट कर दी है चैइसे दिटिल होती है दोस्त और सिय टेकनोलजी आगे बढ़ रही है है और ऐसे सारी चीज़ें अब हो रही है क्योंकि आप इनको बहुत ज़्यादा मिल जाती है एक बार आपकी डिटेल रजिस्टर होगी तो फ्यूचर के लिए आपका बस डेटाबेस में जाके वहाँ पर चेक करेंगे उनको बैग्रांड वरिफिकेशन स्टार्टिंग से नह और वहाँ पर कॉलिंग चार्जिस होते हैं 199 रुपीस मेरा नाम है शेवा मैं मैं में तो नेक्स्ट विडियों में तेल दना वा ग्रेट मोमेंट और दोंट फोर्गेट तो लाइक से और सब्सक्राइब थैंक यू सो मुच वर कमिंग एर